उसी तरह हम देखते हैं कि जो ये अमीद है जो इन्वेस्ट करते हैं पैसा सूधी सिस्टम पे देते हैं वो क्या हमेशा सेफ रहते हैं सूधी सिस्टम की एक intrinsic problem है जो है cyclical recession cycle के जैसा पैया गोल घुमता है तो जो एक हिस्सा उपर था वो गोल घुमके वापस उपर आ जाएगा या नीचे था तो गोल घुमके वापस नीचे आएगा यह है cyclical recession तो हम यह देखते हैं यह cycle से गुजरना ही होता है international monetary fund की report है वो कहते हैं कि हर 8 से 10 साल के अंदर एक recession आना ही है क्यों क्या मतलब recession के अंदर ऐसा होता है कि अब तुम्हें profit हुआ loss हुआ तुम्हें तो सूध देना ही पड़ेगा अब कभी economic circumstances जब जादा ही खराब हो गए तो जब हो शक्त सूध नहीं दे सकता तो उसे क्या करना होगा अब उसे क्या करना पड़ेगा जब सूध नहीं दे सकता है मिसाल के तौर पर किसी ने home loan लिया home loan लिया तो home loan के अंदर हम देखते हैं सूधी system वाले भी कई सारी नीचे footprint में कई चीज़ें लिखते हैं और कई चीज़ें की वज़ा से बाते होती है जो लोग realize नहीं करते हैं उनके साथ वैसा होता है कई बार floating rate होता है अब जब जादा हो गया तो कई बार क्या हो जाता है जैसे हम देखते हैं कि recent जो recession हुआ उसमें हुआ क्या हुआ बबल जो burst हुआ वो इस तरह से burst हुआ कि लोगों में सूधी loans लिये हुए थे और बहुत आसानी से loans available किये जाए हम सब जानते हैं कि यहां की भी एक reality है कि हर अफ़ते में एक दो call आते है कि आपको loan दिया जा रहा है हम आपको loan देना चाहते हैं आपका loan पास हो जाएगा करो अब यह common चीज है continuously लोगों के अंदर यह demand create किया जाता है एक आदमी अच्छा खासा रह रह रहा है चोटे घर में खुश है उसे कहा जाएगा नहीं तुम्हारे सपनों का घर और एक अच्छे से घर की photo बताई जाएगी और photo's में बताई जाएगा जैसे कि बीवी बहुत खुश है बच्चे खेल रहे हैं तो आदमी सोचने लगता है कि हाँ मेरे पास यह बड़ा घर होगा ना तो मेरी बीवी जो है ना बहुत खुश हो जाएगी और बच्चे यहां से वाँ भागेंगे हर जगा खुश हाली दिखेगी लेकिन यह एक deception है धोका है क्योंकि हकीकत में यह अच्छा बड़ा घर और अच्छा फरनिचो होने से बीवी खुश नहीं होने वाली या बच्चे खुश नहीं होने वाली या जिन्दगी में खुशी आने नहीं वाली खुशी तो यह ल्ला के तरफ से होती है कुरान के अंदर अल्ला ने कहा कि जो लोग एमान लाते हैं और नेक अमल करते हैं तो अल्ला ताला उन्हें हयातन तॉयीबा दे देगा कुरान की सुरा 16 आयत 97 है हयातन तॉयीबा एक पाक जिंदगी देगा तो ये खाब है कई बार ऐसा होता है कि वो घर आने के बाद खुशी नाम की चीज नहीं होती कितने सारे ऐसे लोग है जिनके पास अच्छे से अच्छा घर है अच्छे से अच्छा फरनिचर है सी व्यू वाला घर बहतरी इंकिसम के टावर में लेकिन नीं की गुली खाके सुना बढ़ता है क्यों क्यों कि ये चीज का कनेक्शन जरूरी नहीं है अब लोग आगे बढ़ बढ़ के अपनी कपैसिटी से आगे कल के पैसे आज खर्च कर रहे हैं कल के पैसे आज खर्च कर रहे हैं फुजूल खर्च की तरफ बढ़ता है सूधी सिस्टम से आदमी फुजूल खर्च की तरफ बढ़ता है, फुजूल खर्च बढ़ता है, तो इसकी वजह सेuong कम होती है, investment कम होता है, investment कम होता है, तो बुजनसेश, डाउन आध होते हैं, तो सूधी सिस्टम के अंदर क्या होता है, आदमी, cash लेकर जब निकला है, market मे निकलेगा शॉपिंग किया कैश खतम हो गया बस बीवी बोल रही ये भी चाहिए वो भी चाहिए बस पैसे खतम हो गया अब चलो घड़ लेकिन चब क्रेडिट कार्ड लेकर निकलेगा तो कल के पैसे आज खर्च करो अभी लोग खर्चा करो तो खर्च करने के अंदर क्या हो घर सूथ पर क्योंकि बहुत सारी अड़िटाइजिन चलाए गई इजी लोन आसानी से डॉक्यूमेंट्स प्रसेस हो जाएंगे इतने घंटे में अप्रूवल मिल जाएगा अब ले लिए उन्हाने सूथी लोन्स जब सूथी लोन्स ले लिए तो मार्केट बढ़ती जा र रहा है ले तो लिया खाब देखकर के लेकिन जब सूथी लोन देने की बात है तो दे रहा है दे रहा है एकॉनमी का थोड़ा डाउंटर्न आया तो डाउंटर्न आने के बाद वो नहीं दे पा रहा है जब नहीं दे पा रहा है तो एक स्टेज आ जाएगा जब बैंक आजा कम हो गया सफफ़ाय बढ़ गया सपफ़ाय बढ़ गया प्राइसिस कम उगए प्राइसिस कम उके इस कदर हो गया के एक आदमी ने मिसाल के तौर पर 50 लाक में घर लिया था वह घर की अभी तक 46 lakh देना है, लेकिन जो घर का 46 lakh हो गया भाओ, वो घर आज 25 lakh में मिल रहा है, तो वो क्या देखता है, कि हाँ तो मेरा clear cut loss है, मैं ये घर का सूथ क्यूं देते रहूं, तो वो ये घर को छोड़ देता है, वो बलते हैं, मैं इसा करूँ कि वो लेना है, तो मैं कभी न कभी वो लूँगा 25 lakh में जो मिल रहा है, मैं ये क्यूं भरता रहूंगा, अब जब लोग भर छोड़ छोड़ के निकले गए तो बैंक्स के पर क्या होगा, जो बैंक्स, जो में सुधी इंस्टिउशन है, जो इतना सारा पैसा कंट्रोल करती है, जिनके हाथ में इतना सारा पैसा होता है, उन्हें भी इस मुश्किल से गुजरना पड़ता है, इस सैकलिकल रिसेशन के अंदर, ये लोग भी एक स्टेज पर जाकर खुद नहीं बचे क्योंकि यहां पर ऐसा हो गया कि लोगों ने जो घर छोना चुरू कर दिया, उन्होंने तो लोन दिया हुआ था, उनका जो सूध आना था वो तो गया, अब पूरा उनका लॉस हो गया, वो घर इतने सारे उनके पास पड़े हैं, और घर बेचेंगे, घर का प्राइस तो कम हो कि हा मारकेट वैल्यू, जो घर जाता में खरीदे हुए हैं, जिसके पैसे वो दे चुके हैं, पचास लाश तो वो घर आज 25 लाश में भिक रहा है। वो बेंक का ही है, तो बेंक का लॉस हो रहा है, आपff 서 too आगे हैं घर की मारकेट वैल्यू का हुगी, तो इस तरह से उ रिसुला नमबर दो आयत नमबर 275 जहां लाह ताला ने कहा यम्हकुल्लाहुर्रिबा लाह सूथ को मिटा देगा सूथ को लाह मिटाएगा और हम देखते हैं कि लाह के रसूल की हदीस है जहां उन्होंने कहा के अर्रिबा वा इनकसुरा मुस्तद्रक हाकिम की सही हदीस है सही अलजामे हदीस नमबर 354-2 के अर्रिबा वा इनकसुरा सूथ चाहे जादा हो तो भी अगर सूथ जादा भी है तो भी आखिर में वो कमी हो जाए सूथ से आमाउन जादा दिखरा है जादा दिखरा है लेकिन आखिर में वो कम ही हो जाएगा ये नभी सलिलासम ने कहा और यही हुआ हम देखते हैं कि कैसे दुनिया के अंदर कितने सारे प्राबलम्स एकिनॉमिक प्राबलम्स कितने सारे चीज़ें मुश्किल है सूदी निजान की वज़ा से ही आएं है